तो इस वीडियो में हम Amazon CodeWhisperer को देखते हैं। Amazon CodeWhisperer जो है वो मैंने भी अपने सिस्टम में इंस्टॉल नहीं किया है, तो फर्स्ट टाइम मैं भी इंस्टॉल कर रहा हूँ और हम देखते हैं कि ये किस तरीके से हमें हेल्प करेगा। तो सबसे पहले मैं गूगल पर आ गया हूँ और गूगल पर आने के बाद मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ AWS CodeWhisperer और ये लिख कर मैं इसे एंटर कर रहा हूँ। तो मेरे पास पहली वेबसाइट आ गई है, इसे मैं ओपन करता हूँ। तो यहाँ पर Amazon CodeWhisperer की जो वेबसाइट है वो खुल गई है। तो हम नीचे चलते हैं, देखते हैं कि इसमें मज़ीद क्या डिटेल्स दी हुई हैं इन्होंने। ये कह रहे हैं कि Amazon CodeWhisperer जो है वो जनरेट करता है कोड सजेशंस को, मतलब वो आपको सजेशन दे देता है। और ये कह रहे हैं कि वो आपको कोड के स्निपेट भी लिख कर दे सकता है। स्निपेट मतलब थोड़े से कोड या फिर full functions in real time, वो आपको मतलब पूरे के पूरे फंक्शन मेथड ये सब भी लिख कर सजेशन में दे सकता है। अगर आपको सजेशन उसकी समझ आती है तो आप एक्सेप्ट कर लें, तो वो पूरा कोड आपके रियल टाइम में लिखकर आपके vs code में आ जाएगा। तो ये कहते हैं कि तो ये कहते हैं कि it also support C L I completion and natural language to bash translation in the command line. मतलब आप जैसे कि कमेंट आप लिखते हैं ना, तो कमेंट में आप अपनी नेचुरल लैंग्वेज में भी अगर कुछ लिखते हैं तो वो उसको समझ कर भी आपको कोड लिख कर दे देता है। तो नीचे देखते हैं कि ये और मज़ीद क्या डिटेल दे रहे हैं हमें। तो यहाँ पर जो है मुझे सपोर्ट नज़र आ रही है। तो ये जो हमारा CodeWhisperer है ये हमारे typescript को और javascript को, पाइथन को सपोर्ट करता है इन लैंग्वेजेस को, और हमारे जो vs code है उसके ऊपर भी ये अवेलेबल है। तो हमें क्योंकि vs code, TypeScript और पाइथन से अभी काम करना है तो ये हमारे लिए तो अच्छा है। तो मज़ीद अगर आपको डॉक्यूमेंटेशन पढ़नी है तो आप पढ़ सकते हैं, लेकिन अभी मैं इसे अपने vs code में इंस्टॉल करूँगा। तो हम डायरेक्ट अपने vs code में चलते हैं और देखते हैं कि ये हमें किस तरीके से हेल्प करेगा हमारी कोडिंग में। तो मैं अपने कोड प्रैक्टिस के फोल्डर में आ गया हूँ और यहाँ से मैं अपने vs code को ओपन करता हूँ। तो मेरे पास जो है vs code open हो चुका है। अब सबसे पहले मैं यहाँ पर ये जो एक्सटेंशन वाला ऑप्शन है इसे मैं यहाँ से क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद मैं यहाँ ऊपर इस सर्च आइकन में लिखूँगा AWS tool kit, T double O L tool kit, C I T kit. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अमेज़ॉन टूल किट यहाँ पर आ चुका है और ये अमेज़ॉन वेब सर्विसेज वालों की तरफ से 2.1 मिलियन इसकी डाउनलोड्स हो चुकी है। तो इसको मैं इंस्टॉल कर लूँगा। यहाँ पर ये जो इंस्टॉल का बटन है इसे क्लिक करके मैं इसे इंस्टॉल कर लूँगा। तो यहाँ पर जो है एक अलग से इसकी पेज ओपन हो गई है। अभी ये इंस्टॉल लिंक पर है और ये इंस्टॉल हो चुका है। तो जैसे ये इंस्टॉल हुआ तो मेरे लेफ़्ट साइड पर यहाँ पर AWS का एक आइकन बना आ गया। एक म-, ये ऑप्शन पहले नहीं आ रहा था, अब भी ये ऑप्शन आ गया।
और एक ऑप्शन ये आया अमेज़ॉन क्यू प्रीव्यू के नाम से। तो हम देखते हैं इसे कैसे यूज़ करना है। सबसे पहले तो मैं अपने इस विंडो को क्लोज़ कर देता हूँ और उसके बाद हम आ जाते हैं अपने typescript की फ़ाइल में। तो typescript की फ़ाइल में आने के बाद मैं इस ऑप्शन को यहाँ से क्लिक करता हूँ, ए डब्ल्यू एस वाले आइकन को क्लिक कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पर मुझे कुछ चीज़ें अपनी लेफ़्ट साइड वाली विंडो में खुलकर मिल गई हैं। तो इसमें मैं सबसे पहले जो ये अमेज़ॉन क्यू प्रीव्यू है इसके विंडो को यहाँ से बंद कर रहा हूँ और उसके बाद हमारे पास है कोड विस्पर। इस विंडो से अभी हमें काम है, बाकी जितनी भी नीचे की विंडोज़ हैं वो सब मैं क्लोज़ कर दे रहा हूँ। एक्सप्लोरर और सी डी के कोड कैटलिस्ट, इन सबको मैंने क्लोज़ कर दिया। अभी हमें सिर्फ और सिर्फ कोड विस्पर से काम है। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि sign in to get started, तो मैं sign in to get started पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर हमें कुछ इस तरह की विंडो नज़र आ रही है। तो मैं ज़रा नीचे देखता हूँ, ये कह रहे हैं कि use for free, no A W S account required. तो हमें ये वाला ऑप्शन चाहिए, तो मैं ऐसे क्लिक करता हूँ use for free, no A W S account required को। अच्छा, अब मेरे पास यहाँ पर एक छोटी सी विंडो ओपन होकर आ गई है। इसमें ये कहते हैं कि confirm code for A W S builder I D. तो मैं इसे प्रोसीड टू ब्राउज़र कर रहा हूँ, मैं इसे क्लिक कर रहा हूँ। तो एक और विंडो मेरे पास आ चुकी है। इसमें ये कहते हैं कि do you want code to open external website, तो मैं इसे ओपन कर देता हूँ। तो यहाँ पर जो है मुझे अथराइजेशन रिक्वेस्ट की एक विंडो खुल चुकी है आ, हमारे गूगल क्रोम के ऊपर, और यहाँ पर वो कंफर्म एंड कंटिन्यू कहते हैं, तो मैं कंफर्म एंड कंटिन्यू कर रहा हूँ इसे। तो अब वो मुझे नेक्स्ट पेज पर ले जा चुका है और यहाँ से वो मुझे कहता है कि ईमेल एड्रेस को कंफर्म करें। तो यहाँ पर मैं अपने ईमेल को टाइप कर रहा हूँ। तो ईमेल टाइप करने के बाद मैं नेक्स्ट कर रहा हूँ। तो अब वो मुझसे मेरा नाम पूछ रहे हैं, मैं यहाँ पर अपना नाम लिख देता हूँ। अब मैंने नेक्स्ट कर दिया है। नाम लिखने के बाद अब वो मुझे इस ईमेल वेरिफिकेशन वाली विंडो पर लेकर आ चुका है। तो मेरी जीमेल के ऊपर एक ईमेल आई होगी, वहाँ से मुझे इसको वेरीफाई करना होगा। तो मेरी जीमेल के ऊपर एक वेरिफिकेशन ईमेल आ चुकी है। तो ये नो रिप्लाई वाली ईमेल जो है इसे मैं ओपन करता हूँ। तो यहाँ पर मुझे अपने वेरिफिकेशन कोड जो है वो मिला है। इस वेरिफिकेशन कोड को मैं कॉपी करके अपने अमेज़ॉन वाले वेरिफिकेशन इस कोड में पेस्ट कर देता हूँ और वेरीफाई कर लेते हैं इसे। तो अब मुझे ये पासवर्ड क्रिएशन की तरफ ला चुका है, तो मैं पासवर्ड यहाँ पर अपना क्रिएट कर लेता हूँ और कंफर्म पासवर्ड कर लेता हूँ मैं। और उसके बाद मैं create A W S builder I D के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो क्योंकि मैंने अभी अपने अकाउंट का सारा प्रोसेस कर लिया है, तो यहाँ पर नीचे मैं साइन इन के ऊपर क्लिक करता हूँ और साइन इन को क्लिक करते ही ये मुझसे कहता है कि अपने ईमेल एड्रेस को कंफर्म करने।
तो मैं यहाँ पर अपने ईमेल एड्रेस को लिख देता हूँ और नेक्स्ट करता हूँ। तो ये मुझसे कहता है कि अपने पासवर्ड को लिखें। पासवर्ड को लिखने के बाद मैं साइन इन करता हूँ। तो ये मुझे अपने A W S access portal के ऊपर ला चुका है और ये जो पेज है वो बिल्कुल ब्लैंक है। यहाँ पर मुझे ये कहता है कि for more details on your A W S builder I D click here. तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। तो ये मुझे मेरी A W S builder I D वाली वेब पेज के ऊपर लेकर आ चुका है और यहाँ पर मुझे मेरा नाम दिख रहा है और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में मेरी ईमेल आईडी दिख रही है। तो अब हम चलते हैं अपने vs code के ऊपर और vs code में देखते हैं कि हम आगे का जो प्रोसेस है वो किस तरह करेंगे। मैं अपने vs code में वापस आ चुका हूँ। यहाँ पर जो हमने अपनी पहली वाली विंडो पर क्लिक किया था, जहाँ पर फ्री लिखा था, उसके नीचे यूज़ Personal लाइसेंस यहाँ पर ये लिखा आ रहा है। इस यूज़ Personal लाइसेंस को क्लिक करेंगे तो यहाँ से मैं अपनी पहले वाले ऑप्शन में जो use for free no A W S account required का बटन है उसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा और ये मुझे एक विंडो ओपन करके दे रहा है जिसमें कहता है confirm code for A W S builder I D. तो मैं यहाँ से प्रोसीड टू ब्राउज़र के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं कॉन्फ़िगर ट्रस्टेड डोमेन के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो सबसे ऊपर ये मुझे तीन चार ऑप्शंस दे रहा है। तो सबसे ऊपर वाले ऑप्शन में trust H T T P Amazon A W S dot com सबसे पहले वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ और ये मुझे अथराइजेशन रिक्वेस्ट के ऊपर लेकर आ चुका है। तो मैं इसे यहाँ से कंफर्म एंड कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो ये मुझसे पूछ रहा है कि allow A W S tool kit for V S code to access your data. तो मैं इसे अलाउ कर दे रहा हूँ, अलाउ एक्सेस, और रिक्वेस्ट जो है वो अप्रूव हो चुकी है। तो अब हम दोबारा अपने vs code में चलते हैं वापस। तो यहाँ पर मुझे मीट अमेज़ॉन की एक नई विंडो खुलकर मिली है, लेकिन इससे अभी हमें कोई काम नहीं है तो इससे हम बंद कर देते हैं। और ये वाली जो विंडो है इसका काम भी ख़त्म हो चुका है, तो इसे भी हम यहाँ से क्लोज़ कर देते हैं ऊपर से। तो अब मेरी typescript की जो फाइल है वो वापस आ चुकी है और यहाँ से मैं ए डब्ल्यू एस के इस आइकन को क्लिक कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं इस कोड विस्पर के अंदर अब मुझे कुछ ऑप्शंस मिल रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है पॉज ऑटो सजेशन। तो जैसे कि अभी जो है ये ऑटो सजेशन के ऊपर सेट हुआ हुआ है, मतलब आप अगर अपने कोड में कुछ भी लिखते हैं तो ये आपको सजेशन देगा। और दूसरे नंबर पर आता है रन सिक्योरिटी स्कैन। तो सिक्योरिटी स्कैन जो है वो उससे अभी हमारा कोई काम नहीं है। और यहाँ पर ओपन कोड रेफरेंस लॉग, इससे भी हमारा कोई काम नहीं है। और अगर आपको मज़ीद इसमें कुछ चीज़ें देखनी है, समझना है इसको कि ये क्या है, तो फिर आप लर्न के ऊपर क्लिक कर सकते हैं, फोर्थ ऑप्शन जो है। तो हमने इस कोड विस्पर के विंडो के अंदर ये चारों चीज़ें जो हैं उनमें से कुछ भी चेंज नहीं किया है। तो मैं अपनी typescript की फ़ाइल में आता हूँ और यहाँ पर मैं कमेंट ऐड करता हूँ। कमेंट में मैं सिंपली अपने नेचुरल लैंग्वेज में जिस तरह हम बात करते हैं तो इस तरह मैं कमेंट ऐड कर रहा हूँ और इसमें मैं लिखूँगा लॉग हेलो वर्ल्ड। तो मैंने यहाँ पर सिंपली लिखा है लॉग हेलो वर्ल्ड और मैं कमेंट वाली लाइन को एंटर करके नीचे आ रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास एक सजेशन आ गई है कोड विस्पर की तरफ से और ये मुझे complete console dot log hello world लिख कर दे रहा है डबल कोट वाली स्ट्रिंग में। अब यहाँ पर ये सजेशन आपके पास आ गई है। अगर आपको इस सजेशन को एक्सेप्ट करना है तो आप अपने कीबोर्ड में से टैब का बटन दबाएंगे तो ये सजेशन एक्सेप्ट हो जाएगी। तो मैं इस सजेशन को एक्सेप्ट करूँगा तो मैं टैब का बटन प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये कंसोल डॉट लॉग की लाइन जो है वो लिख कर आ गई है। अब मैं नीचे आता हूँ अपनी लाइनों में और मैं फिर से कमेंट ऐड करता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ दिखाऊँ कि मैंने अभी सिर्फ कमेंट के दो स्लैश ही लगाए थे तो इसने यहाँ पर कुछ और सजेशन भी मुझे दिया है। ये कहता है कि log hello world with type string. तो ज़रा देखते हैं ये क्या है। और मैं इसे टैप करता हूँ, अब मैं इसे इंटर करता हूँ तो जैसे ही मैंने इंटर किया तो ये मुझे बहुत सारे सजेशंस दे रहा है और जिसमें मुझे ये कंसोल डॉट लॉग करके दे रहा है hello string, hello world as a string, और नंबर्स को कंसोल डॉट लॉग करके दे रहा है, बूलियन को भी दे रहा है और टाइप एनी को भी कंसोल लॉग करके दे रहा है। अच्छा, तो जैसे कि ये बहुत सारे सजेशंस अभी इसने मुझे दे दिया, मेरे कमेंट को पढ़कर उसने मुझे सजेशन दे दिया कोड में। तो इसमें ना आपको ये जो अभी आपको नज़र आ रही है स्क्रीन में, तो जैसे कि ये मज़ीद सजेशन भी इसके अंदर देता है। तो अगर आपको मज़ीद सजेशंस देखने हैं ना तो आप अपने कीबोर्ड से राइट बटन को प्रेस करेंगे तो वो सजेशन चेंज हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने राइट बटन को प्रेस किया था तो सजेशन जो है ना वो चेंज हो गई है। मैं फिर देखता हूँ कि और आगे क्या कहता है, तो मैं राइट को बटन को प्रेस कर रहा हूँ तो ये मुझे अब ये सजेशन दे रहा है। तो ये वाली जो, अ, इसकी जो लास्ट सजेशन है ना ये वाली, इसको मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर टैब का बटन प्रेस करूँगा तो सारी चीज़ें मेरे पास लिख कर आ चुकी हैं। तो यहाँ पर उसने जो है दो हमारे राउंड ब्रैकेट जो है वो नहीं लगाए, एक स्ट्रिंग राउंड ब्रैकेट और एक कंसोल डॉट का राउंड ब्रैकेट। तो ये दोनों मैं लगा देता हूँ और अपने लाइन को एंड कर देता हूँ सेमी कॉलन से, और उसके बाद जो है फिर मैं इसे कंसोल डॉट लॉग करा लेता हूँ। तो ज़ाहिर है आपको पता है कि ये लॉग होकर आ जाएगा। तो मैं इसे टी एस सी कराने के बाद नोड अपनी फ़ाइल का नाम ऐप डॉट जे एस और इसे एंटर करता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सब कुछ प्रिंट होकर आ चुका है, hello world hello world one two three true. तो ये जो सारे कोड हैं ये इसने मुझे लिख कर दिया है, मेरे कमेंट को समझ कर उसने मुझे सजेशन दी, उस सजेशन को मैंने एक्सेप्ट किया और एक्सेप्ट करने के बाद ये तमाम कोड जो है वो मुझे लिख कर मिले। तो मैं चाहता हूँ कि मैं एक फ़ंक्शन बनाऊँ और मैं उस फंक्शन में दो नंबर को ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं एक कमेंट ऐड करूँगा और यहाँ पर लिखूँगा ऐड टू नंबर्स फंक्शन। तो मैंने कमेंट ऐड कर दिया ऐड टू नंबर फंक्शन। अब मैं एंटर करके नीचे आता हूँ तो इसने मुझे सजेशन यहाँ पर दिया है और सजेशन में इसने मुझे दिया है पूरा फंक्शन लिखकर, जिसमें इसने फंक्शन लिखा है, फंक्शन के नाम को ऐड लिखा है और दो पैरामीटर उसके अंदर दिए हैं और एक जो नंबर है उसको रिटर्न भी करा रहा है ये। तो हमें करना ये है कि हम इस सजेशन को अगर एक्सेप्ट करना चाहते हैं तो हम टैब का बटन दबाएंगे। तो मैं टैब का बटन यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ और जो एंड वाला करली ब्रेसेस है उस उसने यहाँ पर इसने नहीं लगाया है तो मैं लगा देता हूँ। और जैसे ही मैंने करली ब्रेसेस जो है लगाया तो ये मुझे मज़ीद सजेशन देता है और ये मुझे कहता है कि रिटर्न ए प्लस बी, मतलब ज़ाहिर है अगर हमें फंक्शन के अंदर कोई वैल्यू रिटर्न करनी है तो वो यहाँ पर लिख कर दे रहा है एक और सजेशन कि ए प्लस बी को मैं रिटर्न कर दूँ। तो यहाँ पर मैं टैब का बटन प्रेस करूँगा तो अब मेरे पास पूरा फंक्शन बनकर आ चुका है, जिसमें उसने दो पैरामीटर लिए, उस पैरामीटर को वो रिटर्न भी करा रहे हैं नीचे ए प्लस बी करके। तो आपको पता है कि अगर मैं इस अपने फंक्शन को कॉल करूँगा तो जाहिर है वो हमें बिल्कुल वैसा ही रिजल्ट देगा जैसा हमें एक्सपेक्टेड है। तो यहाँ पर मैं ऐड और पेरेंथेसिस लगाकर, मैंने जस्ट सिंपली अभी पेरेंथेसिस ही लगाए थे और यहाँ पर उसने वन कॉमा टू जो है वो लिख कर दे दिया है कि दो नंबर आर्ग्यूमेंट में भी पास कर दिया उसने। चले मैं इस सजेशन को एक्सेप्ट नहीं करूँगा तो मैं स्केप का बटन दबा देता हूँ और मैं अपने नंबर्स खुद लिखूँगा। तो यहाँ पर मैं ट्वेल्व और दूसरा नंबर जो मैं सिक्स पास करता हूँ और सेमी कॉलन लगा के मैं इस फंक्शन को अपने कंसोल में देख लेता हूँ। तो मैं टी एस सी करा रहा हूँ टर्मिनल में, उसके बाद जो है मैं नोड अपनी फ़ाइल का नाम app dot J S enter कर रहा हूँ। तो हमें कोई रिज़ल्ट नहीं मिला। वो इसलिए नहीं मिला, वो इसलिए नहीं मिला क्योंकि हमने यहाँ पर इसे कंसोल डॉट लॉग नहीं कराया है। तो कंसोल डॉट लॉग भी तो कराना है। तो एक्साइटमेंट में जो है हम कंसोल डॉट लॉग कराना भूल गए। तो इस कंसोल डॉट लॉग के अंदर मैं अपने इस फंक्शन की जो मैंने इस फंक्शन को जो मैंने कॉल किया मैंने वो लिख लिया है और उसके अंदर दो आर्ग्यूमेंट पास कर दिए। तो अब हम टर्मिनल में चलते हैं। मैं अपनी फ़ाइल को कंपाइल कराने के बाद स्क्रीन को क्लियर कर रहा हूँ और फिर नोड करा लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एटीन हमारे पास जो है रिटर्न होकर आ चुकी है वैल्यू। तो ये जो है इसकी एक छोटी सी डेमो वीडियो थी कि कोड विस्पर जो है वो काम किस तरीके से करता है। और अगर जैसे कि आपको इसकी सजेशन से कोई प्रॉब्लम है, कभी-कभी होता है कि ये आप कोड लिख रहे हैं और आपको मतलब ये बार-बार आके सजेशन दे रहे हैं तो आप इससे परेशान हो रहे हैं, तो आपने करना कुछ भी नहीं है। आपने जस्ट सिंपल यहाँ पर जाना है, पॉज ऑटो सजेशन के ऊपर आपने क्लिक करना है। तो अब वो आपको सजेशन नहीं देगा क्योंकि आपने इसे स्टॉप कर दिया। अब अगर मैं अपने कमेंट्स में यहाँ पर लिखूँ, मैं अपने इस पूरे कोड को यहाँ से रिमूव कर रहा हूँ और मैं यहाँ से एक नए कमेंट को ऐड करता हूँ लॉग हेलो वर्ल्ड। तो आ, जब मैं इसे एंटर करके नीचे आऊँगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे कोई सजेशन नहीं मिल रही है उसकी तरफ से, मतलब अब वो स्टॉप हो चुका है। तो जैसे ही आप इसे रिज्यूम करेंगे तो रिज्यूम करते ही वो आपको फिर से सजेशन देना शुरू हो जाएगा। तो ये है Amazon CodeWhisper. Thank you.